चोट लगने को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। चोट लगने को इंग्लिश में कई तरीके से कहा जा सकता है। इसको आप getting hurt भी कह सकते हैं, Injury भी कह सकते हैं या गेटिंग इंजर्ड भी कह सकते हैं। और हर्ट की स्पेलिंग होती है H U R T hurt और Injury की स्पेलिंग होती है I N J U R Y injury. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि सावधान रहें, चोट लग सकती है, तो आप कहेंगे be careful you could end up by getting hurt. Be careful you can end up by getting hurt. या अगर आप ये कहना चाहें कि अब किसी को चोट लगने का कोई मतलब नहीं था, तो आप कहेंगे there was no point in getting hurt any more. There was no point in getting hurt any more.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।